सो, आ गए आप, स्वागत है आप लोगों का आज के हमारे इस वीडियो में। और आज हम शुरू करेंगे आपकी पॉलिटिकल साइंस की सेकंड बुक से चैप्टर नंबर थर्ड, जिसका नाम है नियोजित विकास की राजनीति। पहले दो पार्ट और पिछली वाली बुक की वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, जिसका लिंक आपको आई बटन एंड डिस्क्रिप्शन में सब जगह मिल जाएगा, जहां से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और क्यों करना है, जब आप उन वीडियो को देखेंगे तो रीजन आपको मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही सॉलिड रीजन है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। सब शुरू करेंगे हम आपकी चैप्टर की वीडियो। सो, जैसे ही आपकी बुक स्टार्ट हुई थी, पहले ही चैप्टर में तीन चुनौतियों का जिक्र हुआ था और पहला और दूसरा चैप्टर शुरू की दो चुनौतियों का जिक्र भी कर चुके हैं और उसका निपटारा हमने किस प्रकार से किया उसका जवाब भी दे चुके हैं। अब बारी है तीसरे चैप्टर की और तीसरी चुनौती को समझने की और उससे हम कैसे पार करके आगे आए इस बात को समझने की। तीसरी चुनौती थी कि देश का विकास इस प्रकार से हो कि जिसमें समूचे समाज का भला हो सके, समूचे देश का भला हो सके, ना कि किसी एक तबके का। और यहीं से तीसरी चुनौती थी, इसको निपटाना था और उसी से ये चैप्टर का निर्माण भी हो गया। अब पूरे देश के सामने ये सवाल था कि भाई देश का विकास आर्थिक समृद्धि के साथ साथ सामाजिक न्याय वाला भी होना चाहिए। अब अगर आपको ये दोनों शब्द परेशान कर रहे हैं तो मैं बता दूं, आर्थिक समृद्धि यानी आर्थिक रूप से हम आगे बढ़े, लेकिन साथ में सामाजिक न्याय भी हो। सामाजिक न्याय मतलब समाज का हर एक वर्ग अपने आप को आगे बढ़ता हुआ महसूस करे, कोई किसी को ये ना लगे कि हम तो इस विकास का हिस्सा ही नहीं, हम पीछे रह गए। सो सब इस बात पे सहमत थे कि भाई विकास का एक ऐसा ढर्रा, एक ऐसी राह अपनानी है जिसमें आर्थिक समृद्धि भी हो और सामाजिक न्याय भी हो। लेकिन सभी के मन में आशंका थी कि भाई आखिर होगा कैसे, कैसे ये पॉसिबल हो पाएगा, क्योंकि सभी को पता था कि हम देश के विकास को व्यापारी, उद्योगपति और किसानों के भरोसे नहीं छोड़ सकते। राज्य को, सरकार को बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभानी होगी देश के विकास के लिए। तो यहीं से निर्माण हुआ एक ऐसी संस्था का जिसको हम सब योजना आयोग के नाम से जानते हैं। इसका गठन किया गया 1950। योजना आयोग के प्रमुख हमेशा से प्रधानमंत्री होते हैं। योजना आयोग अब अस्तित्व में नहीं है। वर्ष 2015 यानी 1 जनवरी 2015 से इस योजना आयोग को बदल करके नीति आयोग बना दिया गया है। तो आप ये भी याद रख सकते हैं कि अब इस योजना आयोग का कोई अस्तित्व नहीं है। 1 जनवरी 2015 से इसको नीति आयोग बना दिया गया है। आपके सिलेबस में बस इतना ही है। इसके आगे की अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं तो you can go and check out on internet about any further details. Okay, so योजना आयोग का काम था योजना बनाना, और सब इस बात पर राजी थे कि भाई हम नियोजित विकास को ही अपनाएंगे, यानी कि सरकार योजना बनाएगी 5 सालों के लिए और उसमें भाई कहाँ कहाँ पे किन किन क्षेत्रों पे कितना कितना पैसा खर्च होगा, कहाँ कहाँ विकास होगा, क्या क्या योजनाएं बनेंगी, इस सब पे काम चालू हुआ। और ऐसे ही देश की पहली पंचवर्षीय योजना चालू हुई।
उन्नीस सौ इक्यावन में। अब ये जो पंचवर्षीय योजना बनाई गई, इसके अंदर जो लोग मौजूद थे उसमें एक बहुत ही युवा अर्थशास्त्री मौजूद थे। मैं युवा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब इनकी उम्र सिर्फ 26 वर्ष थी और इनको जाना जाता था के एन राज नाम से। अब देखो इनका पूरा फुल फॉर्म भी है, लेकिन वो थोड़ा बहुत पढ़ने में बड़ा मुश्किल लगा मुझे। अगर आपको पता है तो कमेंट में पूरा लिख के मुझे बता जरूर देना। ओके, सो आपकी बुक में भी के एन राज है। नॉर्मली इनको के एन राज के ही नाम से बहुत ज़्यादा जाना जाता है। और ये युवा थे उस वक्त, सिर्फ 26 साल के थे, अभी 2010 तक जीवित थे, फिर इनका देहावसान हो गया। सो ये अर्थशास्त्री ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इन्होंने ये बात कही, ये बात समझाई कि अभी हमें बहुत धीमी गति से बढ़ने की ज़रूरत है, यानी विकास के जो भी तरीके हम अपना रहे हैं इसमें विकास की गति को बहुत धीमा रखना है अगले दो दशकों तक। अगर हम तेज़ी से चले, हमने तेज़ी से विकास करने के प्रयास किए तो हमारी अर्थव्यवस्था और ज़्यादा खराब हो जाएगी। ओके, पहली पंचवर्षीय योजना जो थी, आप कह सकते हो कि वो पूरी तरह कृषि आधारित थी। अब पहली पंचवर्षीय योजना कृषि पर आधारित क्यों थी? क्योंकि आप तीन चार क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं लगातार कि हमारा देश कृषि प्रधान देश था, कृषि प्रधान देश था, कृषि को नुकसान भी पहुंचा था बंटवारे के कारण, दोनों तरफ आप देखेंगे काफ़ी उपजाऊ भूमि हमारी चली गई थी। और बहुत मतलब पहली पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से बेस्ड थी कृषि पर, कृषि के हालातों को सुधारा जाए, कृषि अर्थव्यवस्था की रीढ़ है उसी पे। तो इसी में पहली पंचवर्षीय योजना में ही कई सारे मुख्य काम हुए, जैसे कि भाखड़ा नांगल, अगर आपने सुना ही होगा, क्यों नहीं सुना होगा, एक वक्त तक जो है एशिया का सबसे बड़ा बांध था हमारा भाखड़ा नांगल, सॉरी, तो इसकी परियोजना का काम भी इसी पहली पंचवर्षीय योजना में इसी के लिए पैसा बटा। उसके अलावा जो है कोशिश की गई कि बचत को बढ़ावा दिया जाए, ठीक है, बचत को बढ़ावा दिया जाए, साथ साथ जो है कृषि सुधार किए जाएं, ठीक है, क्योंकि लोगों के पास पैसा वैसा नहीं था, जो भी आय के स्रोत थे वो बहुत कम थे, तो ये कोशिश की गई कि भाई बचत को बढ़ावा दिया जाए, हमारे पास विदेशी मुद्रा भी कम थी। तो पहले की पूरी की पूरी जो पंचवर्षीय योजना है पूरी की पूरी डिपेंडेंट थी कृषि के ऊपर कि कृषि में सुधार किए जाए। बहुत सारी उम्मीदें लगा के पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी, लेकिन सब कुछ वैसा नहीं होता है जैसा हम प्लान करते हैं, ये आपको हमेशा से ही पता है। लेकिन पहली पंचवर्षीय योजना में जो आपको डिटेल याद रखनी है, जैसे आप पहली बार अगर पढ़ने जा रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए चालू कब हुई, उन्नीस सौ इक्यावन में, फाइव ईयर की थी तो ऑब्वियसली फिफ्टी सिक्स छप्पन में खत्म हो जाएगी। पूरी तरह से कृषि पे आधारित थी, भाखड़ा नांगल जैसी बड़ी परियोजना इसमें चालू की गई, बचत को बढ़ावा दिया गया, लोगों की सेविंग्स बढ़ाने की कोशिश की गई, साथ साथ कृषि सुधार के लिए कई सारे कार्यक्रम चलाए गए, गरीबी से देश को निकालने के प्रोसेस में लगे हुए थे हम लोग इस कृषि के सुधार के जरिए। तो पहली पंचवर्षीय योजना ये थी। अब जब दूसरी पंचवर्षीय योजना आई, सेकंड, ठीक है, फर्स्ट तो ये हो गई, दूसरी जो आई इसके जो सूत्रधार थे, इसके जो संचालन थे, इसको जो बनाने वाले थे वो थे पीसी महालनोबिस। नाम याद रखिएगा, पीसी महालनोबिस। ओके, पीसी महालनोबिस ने इस वाली को बनाया। और ये वाली पहली वाली किस पर आधारित है? पहली वाली कृषि पर आधारित है, दूसरी वाली जो है वो पूरी तरह से उद्योग पर आधारित थी। देखो इस बार क्या हो रहा है, उद्योग को बढ़ावा देना है। सरकार ने इस बार अपना सारा का सारा ध्यान कृषि हटाया, कहाँ लगा दिया, उद्योग पर। पहले तो दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी आपकी वाली बेस थी पूरी की पूरी उद्योग पर। और क्या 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 काम किया गया, सबसे पहले तो भारी मात्रा में आयात पर शुल्क लगा दिए गए ताकि जो घरेलू उद्योग हैं उन्हें बढ़ने का पूरा पूरा मौका मिल सके। उसके अलावा जो बड़े बड़े उपक्रम थे जैसे कि रेलवे है सबसे बड़ा, जो आसानी से आप याद रख सकते हैं, इस जैसे उद्योगों का पूरी तरह से जो निर्माण था, इसमें जो कार्य था वो पूरा पूरा सार्वजनिक क्षेत्र यानी सरकार के कंट्रोल में ही चालू किया गया। अब यहाँ पर एक समस्या भी थी हमारे पास कि क्या था कि जो भी हमारी प्रौद्योगिकी में, हम टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए थे, तो हमें बहुत सारी हमारी विदेशी बहुमूल्य मुद्रा जो है वो खर्च करनी पड़ रही थी बाहर से इन चीज़ों को खरीदने में। ये एक समस्या भी थी उस दौरान, ठीक है। तो इसके अंदर जो आपको पॉइंट टू पॉइंट बातें याद रख सकते हो वो याद रख सकते हो कि भाई पहले तो बाहरी से आने वाली वस्तुओं में बहुत भारी मात्रा में शुल्क लगा दिया सरकार के द्वारा, जो है रोक लगा दी गई ताकि जो है देश के अंदर के जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर उद्योग जो है वो बढ़ें, उनका विकास हो। साथ साथ जो बड़े बड़े संयंत्र थे, जो उद्योग थे, उसके अंदर पूरा पूरा जो निर्माण कार्य है वो जो है सरकार के द्वारा किया गया, उसी में ज़्यादा ज़्यादा निवेश किया गया। उसके अलावा जो घरेलू उद्योग है उसको बढ़ावा देने के लिए और भी कई सारी नीतियां चलाई गई जिनका डिटेल्स आपकी बुक में बहुत अच्छे से नहीं दिया गया है, तो इसलिए आप उसको एक्स्ट्रा बाहर से याद ही मत करिए जो सिलेबस के बाहर है, आप अपने सिलेबस में ही रहिए, ठीक है। तो बेसिकली अब आपको लिखना क्या, पहली और दूसरी पंचवर्षीय योजना में फर्क क्या, पहली जो है कृषि पर आधारित थी, दूसरी उद्योग पर आधारित थी। पहले में कृषि में सुधार के लिए काम किए गए, दूसरी में जो है उद्योग को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए काम किए। पहली जो पंचवर्षीय योजना थी उसमें धीमी रफ्तार से आगे बढ़ने की बात की गई, जबकि दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी इसमें तेज रफ्तार से आगे से बढ़ने की बात की गई। पहले में कृषि के लिए बचत बनाना, कई सारी बांध की परियोजना जो थी, भूमि सुधार जैसे कार्यक्रम चलाए गए। दूसरी के अंदर घरेलू उद्योगों को संरक्षण देना, इनमें निवेश करना, भारी उद्योग जो थे, बड़े जो उद्योग थे, उनमें जो भी उत्पादन था वो सरकार के नियंत्रण में ही चालू किया गया। अब जब तीसरी पंचवर्षीय योजना की बात आई जो कि इसके बाद चालू होती है, तो अब तीसरी पंचवर्षीय योजना थी जो दोनों का मिक्स रूप थी। यानी क्योंकि हुआ क्या, जब दूसरी पंचवर्षीय योजना चलने लगी तो आपकी बुक में एक चार्ट है जिसके अंदर समझाया गया है कि जब दूसरी पंचवर्षीय योजना चलने लगी ना तो कृषि पर से ध्यान हट गया, तो कृषि के हालात फिर से नीचे जाने लगे, कृषि फिर से डाउन जाने लगी, तो कृषि को जो बढ़ाया था पांच सालों में फिर से कम होने लगा। तो जब तीसरी पंचवर्षीय योजना आई तो बिल्कुल इन दोनों को मिक्स करके दोनों को बनाया जाना चालू किया जाने लगा। तो अब आगे का जिक्र भी आपकी बुक में नहीं है, मैं भी उसको बहुत ज़्यादा नहीं समझाऊंगा। अब यहाँ से एक पॉइंट आता है, आपको पता है कि भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित है, ठीक है, जहां पर कुछ हिस्सा पूंजीवाद से लिया गया है, कुछ हिस्सा समाजवाद से लिया गया, मिक्स रूप हमें देखने को मिलता है। और इसको समझते कैसे हैं, जैसे आप किसी भी क्षेत्र में जाएंगे तो उस क्षेत्र में आपको एक सुविधाओं का जो हिस्सा है वो सरकारी क्षेत्र से मिलता है, वहीं एक हिस्सा जो है आपको निजी हाथों से भी देखने को मिलता है। जैसे आप अपनी शिक्षा ही देख लीजिए, शिक्षा के लिए सरकार के द्वारा भी शिक्षा प्रदान की जा रही है और निजी हाथों से भी आप शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। स्वास्थ्य को देख लीजिए, स्वास्थ्य के लिए सरकारी हॉस्पिटल्स भी हैं तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आप सरकारी वाहनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप जिस राज्य में रहते हैं तो एक राज्य का परिवहन होता है जो सरकार राज्य के नियंत्रण में काम करता है। रेलवे देख लीजिए आप, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि भारत एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जहाँ पर आपको मिश्रित रूप देखने को मिलता है, दोनों का रूप देखने को मिलता है, दोनों का हिस्सा देखने को मिलता है, ठीक है। अब इस चैप्टर में बेसिकली और क्या-क्या चीज़ें हैं अच्छे से याद रखने के लिए जो आप याद रख सकते हो, तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यही पहली और दूसरी पंचवर्षीय योजना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जाती है। उसके बाद जो है वो योजना आयोग, योजना आयोग का गठन 1950, 2015 के बाद वो बदलकर नीति आयोग बन गया। योजना आयोग का अध्यक्ष हमेशा से ही जो है वो प्रधानमंत्री होता है और नीति आयोग का भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होता है। पहली पंचवर्षीय योजना, योजना आयोग, दूसरी पंचवर्षीय योजना, तीसरी। इसके बाद भी कुछ खास चीजें हैं जो आपको चैप्टर से याद रखनी है, जिसमें है बॉम्बे प्लान। अब बॉम्बे प्लान क्या था? 1944 में ही, 1944 में उद्योगपतियों का, देश के अंदर उद्योगपतियों का एक तबका इकट्ठा हुआ जो सरकार के पास आया और सरकार से उसने कहा कि आप नियोजित विकास अपनाइए, सरकार को आगे आना चाहिए और जो बड़े-बड़े उद्योग हैं उसमें भारी निवेश करके देश का विकास और साथ-साथ इन उद्योगों का भी निवेश करके इनका विकास करना चाहिए। दूसरे देशों की बात करें, जो बड़े-बड़े उद्योगपति होते हैं वो नियोजन यानी कि जहां पर सरकार आके क्षेत्रों में इंटरफेयर करे वो उसे पसंद नहीं करते हैं, सरकार के हस्तक्षेप को पसंद नहीं करते, क्योंकि उनका लाभ, उनका जो काम करने का सिस्टम है वो तेजी से आगे बढ़े, इसके लिए भाई वो आज़ादी चाहते हैं। लेकिन भारत में ऐसा नहीं हुआ। भारत में उद्योगपति खुद आए, उन्होंने सरकार को खुद न्योता दिया कि आइए आप बड़े-बड़े उद्योगों में निवेश कीजिए और इसे आगे बढ़ाइए। इसी को जो है बॉम्बे प्लान के नाम से जाना जाता है। उसके बाद दो दूसरी चीज़ आपको याद रख सकते हो वो है आपका खाद्यान्न संकट, 1960 का दशक। 1960 के दशक में दो बड़ी घटनाएं घटी। एक तो 1962 का हमने युद्ध देखा और एक 1965 का युद्ध देखा। अब युद्ध जब होते हैं तो सबसे जो है नुकसान जो है हमारी विदेशी मुद्रा को हुआ, क्योंकि जो बहुमूल्य विदेशी मुद्रा थी वो युद्ध में लगी, खर्च हुई। इसके बाद जो आयात था वो रुक गया और देश की हालात उतनी स्ट्रांग भी नहीं थी दुनिया में। तो इसके कारण हुआ क्या, और साथ साथ एक चीज़ और भी देखनी पड़ी कि देश में अकाल पड़ने लगा। अकाल की सिचुएशन जब आती है, जब बारिश ना हो और बारिश ना होने के कारण से फसल ना हो तो अनाज खत्म, तो खाद्यान्न संकट उत्पन्न हुआ 1960 के दशक में। और देश के कई स्टेटों में भुखमरी जैसी हालात आ गई। अपनी बुक में आप खोल के पेजेस देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि खाद्यान्न संकट के कारण कितने बुरे दिन लोगों को देखने पड़े। खासतौर से उड़ीसा, बिहार जैसे इलाकों में तो बहुत ज़्यादा इसकी, अ, मार पड़ी, देखने को मिली। तो खाद्यान्न संकट है 1960 के दशक का। एंड उसी के बाद अगला है हरित क्रांति। अब ये जो खाद्यान्न संकट हमें देखना पड़ा, उसी से देश को उबारने के लिए, देश को खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बनाने के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए आई हरित क्रांति 1966। आप इसको इसमें ले सकते हैं क्योंकि 1960 के दशक में यही है, खत्म हुआ था 1966 हरित क्रांति। अब हरित क्रांति में हुआ क्या कि मोटे अनाज जो थे उनके उत्पादन में एकदम से तेजी से बढ़ोतरी आई। सरकार के द्वारा ऐसी नीतियां लाई गई, ऐसी पॉलिसी ला गई, ऐसे प्रकार के सिस्टम को किसानों को दिया गया, समझाया गया, ऐसे करके उत्पादन, ताकि मोटे अनाज जैसे कि चावल है, आपका गेहूं है, ज्वार है, बाजरा, जो मोटे अनाज हैं उनके उत्पादन में बहुत तेजी से वृद्धि हुई। और इसका फायदा ये बता दूं मैं क्या हुआ, दिल्ली से जो सटे हुए राज्य जैसे पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, उत्तर पश्चिम का जो उत्तर प्रदेश हो गया, यहाँ के किसानों को सबसे अधिक फायदा हुआ हरित क्रांति का। अब उसके कारण जो भी है वो आपकी डिटेल्स भी नहीं है और मैं ज़्यादा डीप में जाके समझाऊंगा क्योंकि हम बेसिक बेसिक चैप्टर को समझ रहे हैं, ठीक है। तो चैप्टर में ओवरऑल जो पूरा मिला जो है, पहली दूसरी पंचवर्षीय योजना है, तीसरी मिक्स थी, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, योजना आयोग के हमेशा जो है अध्यक्ष वो है वो प्रधानमंत्री होते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यावन से चालू हुई, 2015 में आके योजना आयोग को बदल के नीति आयोग बना दिया गया। और हमारी आखिरी जो पंचवर्षीय योजना थी वो 12वीं पंचवर्षीय योजना थी जो 2017 में खत्म हो गई। अब उसके बाद योजनाएं पंचवर्षीय प्लान वाला सिस्टम हो गया है खत्म। उसके बाद चैप्टर में है बॉम्बे प्लान, खाद्यान्न संकट और हरित क्रांति। ये आप बेसिक बेसिक जब पहली बार चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं तो आपको कम से कम इतनी चीज़ें तो याद होनी ही होनी चाहिए कि भाई चैप्टर पढ़ के हटे कम से कम ये बेसिक हो रही है। लाइन टू लाइन जब वीडियो आएगी चैप्टर की तो बहुत अच्छे से हर चीज़ समझ में आएगी, तो उसके लिए बस इंतजार कीजिए जैसे ही खत्म होते। तो आज की वीडियो में यही था, वीडियो को कर देना शेयर क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। मैं मिलता हूँ बहुत जल्द अगली वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।